प्रिय विद्यार्थियों, इस चैनल में आप सबका स्वागत है। हम लोग परीक्षा के लिए यानी कि GROUP-D, NTPC, दरोगा के लिए हम लोग हॉट क्वेश्चन अब निकाल रहे हैं। और आज हम लोग PHYSICS से, PHYSICS से साउंड चैप्टर से क्वेश्चन देखेंगे जो इम्पोर्टेंट होगा। ध्यान रखेंगे क्वेश्चन पर, हर एक क्वेश्चन कंसेप्चुअल होगा, जितना क्वेश्चन निकलेगा उतना हम लोग निकालते जाएंगे। तो आज हम लोग शुरू करते हैं साउंड से क्वेश्चन नंबर एक। पहला कि इनमें से कौन अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण है। पहला चॉइस है वायु में ध्वनि तरंग, दूसरा अंतरिक्ष रेडियो तरंग, तीसरा है प्रकाश किरण, चौथा अवरक्त लाल विकिरण। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी वन का ए। अब देखिए कि तरंग के बारे में जान लें कि तरंग क्या है। तो तरंग एक प्रकार का विक्षोभ है जिसके गमन के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। तो ध्वनि क्या है? तो एक प्रकार का तरंग है। ध्वनि एक प्रकार का तरंग है। और तरंग को बांटते हैं मुख्यतः दो भाग में। तरंग को मुख्यतः हम लोग दो भाग बांटते हैं। एक है अनुप्रस्थ तरंग, इसको कहते हैं ट्रांसवर्स वेव, और दूसरा अनुदैर्ध्य तरंग, अनुदैर्ध्य तरंग लॉन्गिट्यूडनल वेव। तरंग मुख्यतः दो तरह के हो गए, अनुप्रस्थ तरंग और अनुदैर्ध्य तरंग। तब अनुप्रस्थ तरंग के बारे में जानेंगे। अनुप्रस्थ तरंग, तो अनुप्रस्थ तरंग के बारे में जानेंगे कि वैसे तरंग जो तरंग गति के दिशा के लंबवत कंपन करे या लंबवत दोलन करे उसको हम लोग कहेंगे अनुप्रस्थ तरंग यानी ट्रांसवर्स वेव। ट्रांसवर्स वेव का उदाहरण देते हैं जैसे प्रकाश तरंग। तो प्रकाश तरंग क्या है पूछता है, तो क्या अनुप्रस्थ तरंग याद रखेंगे कि अनुप्रस्थ में प्र और प्रकाश में भी प्र है, तो ये प्रकाश हो गया अनुप्रस्थ तरंग। याद रखने का तरीका भी जानना होगा क्योंकि कन्फ्यूजन न रहे। ऐसे मान लें कि ध्वनि तरंग, ध्वनि में आधा ध और अनुदैर्ध्य में भी आधा ध है, तो ध्वनि तरंग अनुदैर्ध्य तरंग होगा। तो अनुप्रस्थ तरंग के बारे में जान गए। अब अनुप्रस्थ तरंग में क्या होता है? अनुप्रस्थ तरंग में बनता है शीर्ष और गर्त, जो दिखाएंगे अभी। अनुप्रस्थ तरंग में अनुप्रस्थ तरंग में शीर्ष और गर्त बनता है। पूछता है कभी अनुप्रस्थ तरंग की विशेषता, तो पहला क्या देखे कि इसमें शीर्ष और गर्त बनेगा। शीर्ष जो ऊपर उठा तरंग इसको कहते हैं शीर्ष, इंग्लिश में कहते हैं क्रेस्ट, और जो नीचे देख रहे हैं तरंग वो कहलाएगा गर्त यानी ट्रफ। नीचे गर्त हो गया, ऊपर में शीर्ष। तो दो क्रमिक शीर्षों, क्रमिक माने लगातार, दो क्रमिक शीर्षों या दो क्रमिक गर्तों के बीच की दूरी को कहते हैं तरंग दैर्ध्य, यानी लैम्डा से इसको हम लोग सूचित करेंगे। तो दो क्रमिक शीर्षों, दो क्रमिक शीर्षों या दो क्रमिक गर्तों, दो क्रमिक गर्तों के बीच की दूरी को, बीच की दूरी को तरंग दैर्ध्य कहते हैं, तरंग दैर्ध्य कहते हैं। इसे लैम्डा से सूचित किया जाता है। तरंग दैर्ध्य को इंग्लिश में लिखते हैं वेवलेंथ, इंग्लिश में लिखेंगे वेवलेंथ। और इसको हम लोग लैम्डा से सूचित करेंगे, तरंग दैर्ध्य को लैम्डा से सूचित करेंगे। और दूसरी विशेषता इसमें है कि अनुप्रस्थ तरंग ठोस और द्रव में गमन करता है। तो किस माध्यम में गमन करेगा? ठोस और द्रव में। तो अनुप्रस्थ तरंग, अनुप्रस्थ तरंग ठोस एवं द्रव में गमन करते हैं, द्रव में गमन करते हैं। तो ये देख रहे थे अनुप्रस्थ तरंग। और दूसरा देखते हैं अनुदैर्ध्य तरंग, जिसको कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव। अब देखिए अनुदैर्ध्य तरंग, तो अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं कि वैसे तरंग जो तरंग गति के दिशा के आगे पीछे गमन करता है। आगे पीछे जैसे स्प्रिंग को खींचते हैं तो क्या कभी सटता है कभी दूर फैलता है, तो जो आगे पीछे गति करेगा वो कहलाएगा अनुदैर्ध्य तरंग। तो अनुदैर्ध्य तरंग में आता है ध्वनि तरंग। ध्वनि तरंग क्या है? तो अनुदैर्ध्य तरंग। तो अनुदैर्ध्य तरंग ठोस, द्रव और गैस ये तीनों माध्यम में गमन करता है। पूछता है कि अनुदैर्ध्य तरंग किसमें गमन करता है? ठोस में, द्रव में, गैस में, सभी। तो मेरा आंसर होगा सभी। तो अनुदैर्ध्य तरंग में संपीड़न और विरलन बनता है। ये कण जब आपस में सट जाता है तो हो गया संपीड़न, सटना, स से संपीड़न, बचा विरलन, तो विरलन में कण दूर जाएगा, तो दूर जाएगा तो विरलन, और सटेगा संपीड़न, तो अर्थात इसमें संपीड़न और विरलन बनता है। तो ये देख रहे थे अनुदैर्ध्य तरंग। इसके अतिरिक्त एक और तरंग देखते हैं जिसको कहते हैं विद्युत चुंबकीय तरंग, वो कहलाता है अयांत्रिक तरंग भी। यांत्रिक तरंग के अंतर्गत अनुप्रस्थ तरंग और अनुदैर्ध्य तरंग आता है।
और विद्युत चुंबकीय तरंग को कहा जाता है अयांत्रिक तरंग, क्योंकि इसके लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होता है। तो विद्युत चुंबकीय तरंग के बारे में कुछ जान लें। तो विद्युत चुंबकीय तरंग के बारे में जान लें कि इसके लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है, अर्थात ये बिना माध्यम का भी गमन करेगा, निर्वात में भी गमन करता है। इसका वेग प्रकाश के वेग के बराबर होता है, जितना वेग प्रकाश का है उतना वेग इसका भी होता है, अर्थात इसका वेग निर्वात में तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड होता है। यह तरंग फोटोन का बना होता है। और चौथा कि विद्युत या चुंबक से प्रभावित नहीं होता है। तो ये विशेषताएं दिखा रहे थे विद्युत चुंबकीय तरंग की, लेकिन अब विद्युत चुंबकीय तरंग कौन कौन से हैं ना, इसके बारे में अब हम जान लें। देखिए तो विद्युत चुंबकीय तरंग कौन कौन से हैं, तो याद रखने के लिए हम लोग ट्रिक बनाएंगे। और ये ट्रिक है रमी भुक्सी, R M I V U X Y. याद रखें रमी भुक्सी, ये है विद्युत चुंबकीय तरंग। तो आर से रेडियो वेव है, मैंने रेडियो तरंग पूरा नाम लिख रहे हैं। एम से हो गया माइक्रोवेव यानी सूक्ष्म तरंग, आई से हो गया इंफ्रारेड मैंने अवरक्त किरण, भी से हो गया विजिबल रेज यानी दृश्य किरण, यू यू से हो गया अल्ट्रावायलेट यानी पराबैंगनी किरण, एक्स रेज यानी एक्स किरण और गामा रेज यानी गामा किरण। तो ये है विद्युत चुंबकीय तरंग रमी भोक्सी। तो अब इस पर याद रखेंगे कि सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य होता है रेडियो वेव का। और क्रम से चलाइए, ये क्रम है, तो सबसे अधिक रेडियो, सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसका, रेडियो वेव का यानी रेडियो तरंग का। और जैसे जैसे हम नीचे आ रहे हैं तरंग दैर्ध्य कमते जाएगा और सबसे कम हो जाएगा गामा किरण का। तो सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसका होता है पूछता है, तो रेडियो वेव का, और सबसे कम तरंग दैर्ध्य होता है गामा रेज का। एक बात और जानेंगे कि जिसका तरंग दैर्ध्य ज़्यादा उसकी आवृत्ति कम। तरंग दैर्ध्य आवृत्ति एक दूसरे का व्युत्क्रम होता है, उल्टा होता है। तो जहां तरंग दैर्ध्य ज़्यादा वहां आवृत्ति, आवृत्ति माने फ्रीक्वेंसी, आवृत्ति सबसे कम, और जहां तरंग दैर्ध्य सबसे कम वहां आवृत्ति सबसे ज़्यादा। तो इसलिए सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य है रेडियो तरंग का, तो सबसे कम आवृत्ति रेडियो तरंग का होगा। सबसे कम तरंग दैर्ध्य है गामा किरण का, तो सबसे अधिक आवृत्ति हो जाएगा गामा किरण का। अब ये देखते हैं कि सूर्य के प्रकाश में सबसे ज़्यादा होता है अवरक्त किरण, और इस चलते सूर्य के प्रकाश से पृथ्वी गर्म होती है और समुद्र का जल गर्म होकर के वाष्पित होता है। विजिबल रेज है तो इसके द्वारा हम लोग कोई वस्तु को देख पाते हैं।
माइक्रोवेव, इसका उपयोग टीवी, रेडियो इत्यादि में करते हैं। इंफ्रारेड का उपयोग रिमोट में होता है। तो इस तरह से कहीं उपयोग भी पूछता है। तो ये हम देख रहे थे विद्युत चुंबकीय तरंग। तो पहला क्वेश्चन का हम अभी डिस्कशन देख रहे थे। पहला क्वेश्चन में हमको इतना क्वेश्चन निकल रहा था जिसको हम लोग देख चुके। और अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो। दूसरा नंबर में है कि निम्न में कौन अनुप्रस्थ तरंग के रूप में गमन नहीं करता है। एक एक करके चॉइस देखेंगे। पहला है कि हवा में अवरक्त तरंग। एक बात जान लें कि जितना भी विद्युत चुंबकीय तरंग है सब है अनुप्रस्थ तरंग, यानी सभी विद्युत चुंबकीय तरंगें अनुप्रस्थ तरंग होते हैं, मैं ट्रांसवर्स वेव होते हैं। तो हवा में अवरक्त तरंगें, यह क्या होगा? विद्युत चुंबकीय तरंग है अवरक्त किरण, और विद्युत चुंबकीय तरंग है अनुप्रस्थ तरंग, अर्थात ये अनुप्रस्थ तरंग हुआ, सही है। निर्वात में अवरक्त तरंग, अवरक्त तरंग क्या विद्युत चुंबकीय तरंग है, विद्युत चुंबकीय तरंग अनुप्रस्थ तरंग होता है, ये भी सही है। स्प्रिंग को खींचकर छोड़ देने से उत्पन्न तरंग, तो स्प्रिंग को खींच कर छोड़ देते हैं तो क्या कंपन करने लगता है, कभी सटता है कभी फैलता है, तो ये हो गया अनुदैर्ध्य तरंग, यानी ये अनुप्रस्थ तरंग नहीं है। और खींची हुई डोरी में उत्पन्न तरंग, तो यह अनुप्रस्थ तरंग होता है। खींची हुई डोरी में कौन सा तरंग होता है ये पूछता है, तो अनुप्रस्थ तरंग। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? सी। पूछा था कि अनुप्रस्थ तरंग के रूप में कौन गमन नहीं करता है, तो स्प्रिंग को खींच कर छोड़ते हैं तो चलता है अनुदैर्ध्य तरंग, अर्थात आंसर इसका सी, दो का सी हो गया। ध्यान हम लोग को रखना है कि जितने भी विद्युत चुंबकीय तरंग है वो है अनुप्रस्थ तरंग। पूछता है कि प्रकाश है अनुदैर्ध्य तरंग अनुप्रस्थ तरंग, तो आंसर हो जाएगा अनुप्रस्थ तरंग, और विद्युत चुंबकीय तरंग भी है। और क्वेश्चन नंबर अब देखते हैं तीन। तीसरा क्वेश्चन है कि चमगादड़ निम्न में से किस आवृत्ति की ध्वनि को सुन सकता है? तो पहला है बीस हर्ट्ज से कम, दूसरा चॉइस है बीस हजार हर्ट्ज से अधिक, तीसरा है दस हर्ट्ज से कम, चौथा कोई नहीं। तो आंसर इसका हो जाएगा बी। अब देखते हैं पराश्रव्य तरंग क्या है। आवृत्ति के आधार पर ध्वनि तरंग को हम लोग तीन भाग में बांटते हैं। पहला है अवश्रव्य तरंग, तो अवश्रव्य को कहा जाता है इंफ्रासोनिक वेव, अवश्रव्य तरंग, इंफ्रासोनिक वेव। और इसका, इसकी आवृत्ति है बीस हर्ट्ज से कम।
इसकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से कम। तो वैसे ध्वनि तरंग जिसकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से कम हो वो कहलाएगा अश्रव्य तरंग। इसे हम, इस ध्वनि को हम लोग नहीं सुन पाते हैं। दूसरा है श्रव्य तरंग। श्रव्य तरंग इसको कहते हैं ऑडिबल वेव। ऑडिबल मतलब सुनने योग्य, ऑडिबल वेव। इसकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच है। इसकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज, आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी। और तीसरा है पराश्रव्य तरंग। पराश्रव्य तरंग अल्ट्रासोनिक वेव, अल्ट्रासोनिक वेव, इसकी आवृत्ति 20,000 हर्ट्ज से ऊपर है, 20,000 हर्ट्ज से अधिक, 20,000 हर्ट्ज से अधिक। तो इसको कहा जाएगा पराश्रव्य तरंग। पराश्रव्य तरंग को हम लोग नहीं सुन पाते हैं। कुछ जंगली जानवर जैसे शेर, बाघ, कुत्ता, बिल्ली इत्यादि सुनते हैं। चमगादड़ भी पराश्रव्य तरंग को सुनता है। याद रखें कि चमगादड़ लगभग 1 लाख हर्ट्ज की ध्वनि उत्पन्न कर सकता है और इसे सुन भी सकता है। और ये जो ध्वनि उत्पन्न करता है वो अपने पंख के द्वारा, चमगादड़ अपने पंख के द्वारा पराश्रव्य तरंग उत्पन्न करता है और उसी पराश्रव्य तरंग को सुन करके अपना मार्ग को चुनता है, उस मार्ग पर चलता है। तो ये हम देख रहे थे क्वेश्चन नंबर 3 का। और अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है? 4 में है कि निम्न में किन तरंगों की आवृत्ति सबसे कम है? तो पहला है क्षय तरंग, गामा तरंग, रेडियो तरंग, ध्वनि तरंग। तो आवृत्ति सबसे कम किसका? तो जिसकी, जिसका तरंग दर ज़्यादा उसकी आवृत्ति सबसे कम। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? रेडियो तरंग, यानी 4 का हो जाएगा सी, 4 का सी। रेडियो तरंग का तरंग दर सबसे ज़्यादा और आवृत्ति सबसे कम। गामा का आवृत्ति सबसे अधिक और तरंग दर सबसे कम। तो आंसर कौन सा? रेडियो तरंग हो गया। और अब 5 नंबर में देखेंगे क्वेश्चन नंबर 5।
पाँच में है कि एक सरल लोलक प्रति सेकेंड 20 दोलन पूरा करता है तो इससे उत्पन्न तरंग होगी। प्रति सेकेंड 20 दोलन का मतलब हो गया, एक चीज जान लीजिए कि आवृत्ति का मतलब होता है कि एक सेकेंड में कोई कण जितना बार कंपन करता है वह उसकी आवृत्ति होती है, यानी फ्रीक्वेंसी होती है। मान लीजिए कि एक सेकेंड में कोई कण 20 बार कंपन किया तो उसकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज। अब 20 हर्ट्ज से लेकर के याद होगा 20,000 हर्ट्ज तक हम लोग सुनते हैं, वो ऑडिबल रेंज में आता है। तब कह रहा है कि एक सरल लोलक प्रति सेकंड 20 दोलन करता है तो इससे उत्पन्न ध्वनि तर, इससे उत्पन्न तरंग होगी कैसा, तो श्रव्य तरंग। आंसर हो जाएगा ए। अभी हम लोग देखें कि 20 हर्ट्ज से कम को अवश्रव्य, 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक श्रव्य, अब 20,000 हर्ट्ज से ऊपर जाएगा तब पराश्रव्य होता है। तो 5 नंबर क्वेश्चन अभी देख रहे थे और अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर 6। इस चैप्टर से भी बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछता है और हर एक परीक्षा के लिए ये चैप्टर उपयोगी है। तो अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6। 6 में कि एक तरंग की आवृत्ति 120 हर्ट्ज है, यदि तरंग की चाल 480 मीटर पर सेकेंड हो तब तरंग का तरंग दैर्ध्य क्या होगा। तब जान लें कि v बराबर होता है एन लैम्डा, यहाँ v का मन हो गया तरंग का वेग, तरंग का वेग, एन आवृत्ति और लैम्डा कहते हैं तरंग दैर्ध्य। कोई ध्वनि तरंग चल रहा है, कोई तरंग चल रहा है तो ये डिपेंड करता है इसका वेग किस पर, आवृत्ति तरंग दैर्ध्य पर। तो इस कहें कि ध्वनि की चाल या वेग, आवृत्ति और तरंग दैर्ध्य में क्या संबंध है, तो v बराबर होता है, v बराबर होता है एन लैम्डा। तो v बराबर एन लैम्डा देखें, अब हमको निकालना है इस क्वेश्चन में लैम्डा यानी तरंग दैर्ध्य। तो v बराबर एन लैम्डा, तो लैम्डा इजकल टू हो जाएगा v अब बटे एन। तो v बाई एन, v है 480 मीटर पर सेकेंड और एन है 120 हर्ट्ज, कट करके आया 4 मीटर, अर्थात तरंग दैर्ध्य हो गया 4 मीटर। आंसर होगा बी। 6 क्वेश्चन देख चुके और अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर सात, सात में है कि दो तरंग की आवृत्तियों में एक और दो का अनुपात है, इनके आवर्त काल का अनुपात क्या होगा। तो पहले हम लोग ये देख लें कि n बराबर हो जाएगा वन बाई टी, एन माने आवृत्ति, और टी का माने आवर्तकाल, आवर्तकाल। तब पूछा है दो आ, दो तरंग की आवृत्तियों में एक दो का अनुपात है, तो आवर्तकाल में कितना अनुपात हो जाएगा? तो आवर्तकाल का उल्टा हो जाएगा, तो आवृत्ति का उल्टा है आवर्तकाल। तो ये है आवृत्ति का अनुपात है वन इज टू टू, तो आवर्तकाल इसका उल्टा क्या टू इज टू वन हो जाएगा। तो इसका आंसर बी, सात का हो गया बी। ये वाला भी क्वेश्चन बहुत उपयोगी है, एन बराबर वन बाई टी पर बहुत सारे क्वेश्चन निकलेगा जिससे आगे हम देखेंगे। तो इस सात का हो गया बी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ। आठ में देखिए, आठ में कि अनुप्रस्थ तरंग बन सकती है। अनुप्रस्थ तरंग यानी ट्रांसवर्स वेव, अनुप्रस्थ तरंग बन सकती है। पहला चॉइस है वायु में। तब जानते हैं कि अनुप्रस्थ तरंग चलता है ठोस और द्रव में, गैस में अनुप्रस्थ तरंग नहीं चलता है। तो चलिए वायु में नहीं होगा। बी है जल में, और सी जल के तल पर, और डी केवल ठोस में तथा जल के तल पर। तो आठ का कौन सा हो जाएगा? द्रव और ठोस दोनों में चलता है, तो आंसर हो जाएगा डी, आठ का डी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। नौ नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है। अब देखिए कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है, चॉइस हम लोग देखें। पहला है रेडियो तरंग, ये विद्युत चुंबकीय तरंग है। बी में है पराश्रव्य तरंग, तो ये ध्वनि तरंग है, और ध्वनि तरंग चुंबकीय तरंग नहीं है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? बी, नौ का बी। और चॉइस देखिए, सी में है प्रकाश तरंग, तो ये विद्युत चुंबकीय तरंग है। और डी में गामा तरंग, ये भी विद्युत चुंबकीय तरंग है। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? पराश्रव्य तरंग यानी बी। पराश्रव्य तरंग किस तरह के तरंग है? तो ध्वनि तरंग है। और ध्वनि तरंग कैसा तरंग है? तो अनुदैर्ध्य तरंग है। यहाँ तक क्लियर। तो आठ नंबर हो गया। दस में है कि यदि प्रकाश तरंग की चाल तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड तथा आवृत्ति तीन गुने दस के पावर चौदह साइकिल पर सेकेंड हो, तब तरंग दैर्ध्य क्या होगा? नहीं, तरंग दैर्ध्य निकालना है। तो आप जानते हैं कि v बराबर होता है एन लैम्डा, जहाँ v चाल हो गया ध्वनि की चाल या अब तरंग की चाल, और एन आवृत्ति और लैम्डा तरंग दैर्ध्य। तो हम लोग को निकालना क्या है? तरंग दैर्ध्य, यानी कि लैम्डा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? V बाई एन। और v बोलिए तो v है तीन गुने दस के पावर आठ और आवृत्ति, आवृत्ति है पाँच गुने दस के पावर चौदह। अब चलिए इसको हल करते हैं। तो अगर हम यहाँ तीस कर दें तो तीस गुने दस के पावर सात लिख सकते हैं, एगो जीरो यहाँ कर दिए, अब बटे पाँच गुने दस के पावर चौदह, या कट जाएगा ये पाँच छः तीस, छः आ गुने दस के पावर चौदह को ऊपर ले जाएंगे माइनस चौदह, माइनस चौदह में सात जाएगा तो माइनस सात। तरंग दैर्ध्य का मात्रक हो गया मीटर, तो छः गुने दस के पावर माइनस सात मीटर। तो आंसर हो जाएगा इसका ए, दस का ए हो गया। अब क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह में है कि वायु में दो तरंग के तरंग दैर्ध्य का अनुपात थ्री is to five है, इन तरंगों की आवृत्तियों का अनुपात क्या होगा। तरंग दैर्ध्य का अनुपात दिया हुआ है, कितना तरंग दैर्ध्य का अनुपात दिया हुआ है, तरंग दैर्ध्य का अनुपात यह है तीन और अनुपात पाँच, तो आवृत्ति का अनुपात पूछा है। तब जानते हैं कि v बराबर होता है n लैम्डा, या लैम्डा इजकल टू लिख सकते हैं v बाई एन। V को अगर कांस्टेंट रखते हैं तो लैम्डा प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा वन बाई एन। मैं लैम्डा और आवृत्ति मैंने तरंग दैर्ध्य आवृत्ति एक दूसरे का उल्टा हो गया, विपरीत हो गया, इसलिए तरंग दैर्ध्य का अनुपात तीन पाँच है तो आवृत्ति का अनुपात हो जाएगा पाँच अनुपात तीन हो जाएगा। तो ग्यारह में कौन सा हो जाएगा, ग्यारह नंबर का पाँच तीन यानी बी। ग्यारह क्वेश्चन अभी देख रहे थे, जितने भी क्वेश्चन है बहुत उपयोगी है, हर एक क्वेश्चन को समझना होगा। और बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह, बारह में है कि एक इलेक्ट्रॉन का आवर्तकाल 0.05 माइक्रोसेकेंड है तो इसकी आवृत्ति होगी। अभी हम लोग सूत्र देखते हैं कि n बराबर वन बाई टी, n माने आवृत्ति और t आवर्तकाल, तो आवृत्ति बराबर होता है एक बटे आवर्तकाल। अब इस पर बिठा देना है एक आवर्तकाल इसमें दिया हुआ है zero point zero five micro second है, तो माइक्रो जानते हैं दस के पावर माइनस सिक्स होता है, माइक्रो कितना का होता है, दस के पावर माइनस सिक्स। तो अब इसी को हल कर लेना है, तब हो जाएगा ऊपर में सौ, यहाँ से पॉइंट हटाएंगे ऊपर हो जाएगा सौ, अब बट्टे पाँच, और दस के पावर माइनस छः है तो हो जाएगा सिक्स, तो कर जाएगा बीस पच्चीस सौ, यानी बीस गुने दस के पावर सिक्स क्या हर्ट्ज हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, बारह का बी। अभी हम बारह क्वेश्चन देख चुके और अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह नंबर क्वेश्चन कि दो डंबल के जोड़े जो एक दूसरे से टकराते हैं तो उत्पन्न ध्वनि, उत्पन्न ध्वनि की प्रकृति कैसी होती है। तो दो डंबल को हम टकराते हैं तो जो ध्वनि उत्पन्न हो-, होता है, ध्वनि तरंग उत्पन्न होता है, वो होता है गोलाकार, अर्थात तेरह का हो गया ए। क्वेश्चन नंबर चौदह, चौदह में देखिए, चौदह में है कि एक रेडियो प्रसारण केंद्र से दस मेगाहर्ट्ज की विद्युत चुम्बकीय तरंग प्रसारित होती है। यदि विद्युत चुम्बकीय तरंग की चाल तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड है तो इन तरंगों का तरंग दैर्ध्य क्या होगा। तो तरंग दैर्ध्य के लिए आप जानते हैं कि v बराबर होता है n लैम्डा, ए या तरंग दैर्ध्य निकालना है lambda is equal to V by N. V कितना, तीन गुने दस के पावर आठ, और आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी कितना है दस मेगा हर्ट्ज, तो दस और गुने दस के पावर सिक्स, मेगा होता है दस के पावर छः का। तब अब इसको हम लोग हल कर लें तो इसका हो जाएगा तीस और गुने दस के पावर ऊपर जाएगा तो माइनस में चल जाएगा, माइनस छः माने बच जाएगा दो, और तीन सौ, तीन सौ में एगो जीरो कटेगा यानी तीस, तो ये तो हो जाएगा तीस मीटर, यानी आंसर इसका हो जाएगा ए, चौदह का हो गया ए। और लास्ट पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पंद्रह में है कि सरल लोलक तीस सेकेंड में साठ दोलन करता है तो उसका आवर्तकाल क्या होगा। तो अब आवर्तकाल यानी टी, तो टी निकालना होगा तो जानते हैं कि एन बराबर होता है वन बाई टी, तो या टी बराबर क्या हो जाएगा वन बाई एन।
अब एन का मान देखिए, दे रहा है कि 30 सेकेंड में 60 दोलन, तो प्रति सेकेंड जितना दोलन होता है वो होता है आवृत्ति या फ्रीक्वेंसी। तो हम एन निकालेंगे, कैसे निकालेंगे? चूंकि 30 सेकेंड में 60 दोलन, तो एक सेकेंड में कितना दोलन करेगा? तो 60 बटे तीस, दो हो गया, दो दोलन पर सेकेंड या दो कंपन पर सेकेंड, दो साइकिल पर सेकेंड या दो हर्ट्ज, ये बोलेंगे आवृत्ति के लिए। तो एन का मान कितना हो गया? दो कंपन पर सेकेंड या दोलन पर सेकेंड या हर्ट्ज। अब क्या करेंगे, यहाँ एन का मान बैठा लेंगे, तो या टी बराबर हो जाएगा वन और एन का मान कितना आया है दो, तो कट के जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड हो जाएगा। तो पंद्रह में आंसर हो जाएगा सी, जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड। तो इस तरह से ध्वनि से हम लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख रहे थे। आगे भी हम हॉट क्वेश्चन फॉर एग्जामिनेशन देखेंगे आगे। तो पुनः हम आगे फिर क्वेश्चन लेकर के आएंगे। धन्यवाद।